सब्सक्राइब कर लीजिए Rv channel को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ तीन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स वीवो, ओप्पो और रियलमी की तरफ से। तो इस वीडियो में मैं इन तीनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि इन तीनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन तीनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले वीवो की तरफ से आने वाले वीवो के Y20 के बारे में। दोस्तों ये आपको मिल जाएगा 13,000 में। ये तीनों मोबाइल्स आपको 13,000 से 15,000 के बजट में मिलते हैं। अब दोस्तों इस वीवो के Y20 के अंदर आपको 13,000 में दी गई है 4 GB RAM, 64 GB के इंटरनल स्टोरेज। अब जो इसके अंदर आपको खूबियाँ मिलती हैं उनमें आपको डिस्प्ले तो इसके अंदर आपको नॉर्मल ही दी गई है, क्योंकि डिस्प्ले साइज़ तो काफ़ी अच्छा है, 6.5 इंच का नॉच वाला डिज़ाइन है और इसी के साथ आपको IPS display दी गई है। लेकिन इसके अंदर कमी यह है आपको HD+ की डिस्प्ले मिलती है, फुल HD+ display नहीं दी गई। कलर्स क्वालिटी वैसे डिस्प्ले की काफ़ी अच्छी है, लेकिन मुझे इसमें ये कमी लगी, फुल HD+ display होती तो काफ़ी अच्छा रहता। वाइट कलर इसका बहुत ज़्यादा अच्छा आपको मिल जाता है। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर बहुत अच्छी लग रही है। लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका बहुत अच्छा है, लेकिन क्वालिटी आपको नॉर्मल ही दी गई है, तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको इस मोबाइल के बैक पैनल पर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। लुक वाइज डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, लेकिन क्वालिटी आपको नॉर्मल ही मिलती है। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 13 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं 2-2 मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है 8 मेगापिक्सल का। कैमरा इसके अंदर आपको नॉर्मल मिल जाता है। सिम की ट्रे ऐसी दी गई है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट नहीं मिलता और इसके साथ आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, और दोस्तों पावर के बटन के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है राइट साइड पर ही। इसमें आपको बैक पैनल पर नहीं दिया गया, साइड में मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको बैटरी मिलती है 5000 mAh की, जो इसकी काफ़ी अच्छी खूबी है। बैटरी इस मोबाइल के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। लेकिन प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन 460। वैसे तो इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी अच्छा ही दिया गया है, अगर आप एक थोड़े हैवी यूज़र भी हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आपको परफॉर्मेंस ही बहुत अच्छी चाहिए, आपको प्रोसेसर की वजह से ही मोबाइल लेना है, तो उस लेवल का प्रोसेसर इसके अंदर आपको नहीं दिया गया। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं वीवो के Y20 के अंदर 13,000 में। ज़्यादातर चीज़ों में देखा जाए तो रेट के हिसाब से ये मोबाइल आपको नॉर्मल ही मिलता है। कैमरा भी आपको नॉर्मल दिया गया है, डिस्प्ले भी आपको फुल HD+ नहीं मिलती। इसके साथ इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी नॉर्मल दी गई है। बस इसके अंदर आपको बैटरी बहुत अच्छी मिल जाती है और प्रोसेसर नॉर्मल है। तो दोस्तों रेट के हिसाब से ये मोबाइल मुझे एवरेज ही लगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले मोबाइल की, जो कि है ओप्पो की तरफ से ओप्पो का A53। दोस्तों ये आपको मिल जाएगा 13,000 में ही, इसकी भी कीमत सेम है। लेकिन इसके अंदर आपको 4 GB की रैम, 64 GB की इंटरनल स्टोरेज तो मिलती है वीवो की तरह, लेकिन इसके अंदर आपको फ़र्क ये दिया गया है डिस्प्ले के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। तो जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है Vivo Y20 के कंपेरिजन में। तो ये इसकी डिस्प्ले की काफ़ी अच्छी खूबी है। इसकी पहली खूबी है इसकी डिस्प्ले। इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा दिया गया है, पंच होल कैमरा है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। एजिस बेजल्स भी और ज़्यादा कम दिए गए हैं, लेकिन दोस्तों इसके अंदर भी वही कमी है, IPS HD+ display मिलती है। हालांकि डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है, कलर्स है, वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं।
और इसके अंदर भी आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन मिलता है, तो स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाते हैं। बाकी दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका भी बहुत ज़्यादा अच्छा है वीवो की तरह। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पे काफ़ी अच्छी लग रही है। बाकी दोस्तों अगर ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो और भी ज़्यादा बढ़िया रहता। पीछे की तरफ 3 कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 13 मेगापिक्सल का, बाकी के 2 कैमरे हैं 2-2 मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिल जाती है। कैमरे को लेकर ये मोबाइल भी मुझे नॉर्मल ही लगा वीवो की तरह, लेकिन इसका जो साइडों से डिज़ाइन है बैक पैनल का ये कर्व्ड है, तो ग्रिप करने में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया लगता है वीवो से। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को आपको सिम की ट्रे दी गई है। इसके अंदर भी आप 2 सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। लेकिन वीवो के Y20 से एक चीज़ इस मोबाइल में और ज़्यादा अच्छी है, इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है और इसके साथ भी आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है जैसा Y20 के साथ दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन, इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही मिलता है, वीवो की तरह साइड में नहीं दिया गया, तो इस चीज़ का फ़र्क है इन दोनों में। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। अब दोस्तों बैटरी इसके अंदर आपको वही मिलती है 5000 mAh की, एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। और प्रोसेसर भी आपको वही दिया गया है स्नैपड्रैगन 460 जैसे वीवो के Y20 में है। तो अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं तो इसमें भी आपको दिक्कत नहीं होगी। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं ओप्पो के A53 के अंदर 13,000 में। अब जैसा आपको वीवो का Y20 ज़्यादातर चीज़ों में नॉर्मल ही मिलता है, ऐसे ही ओप्पो का A53 भी ज़्यादातर चीज़ों में नॉर्मल है। इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी, कैमरा, इसी के साथ HD+ display और आपको प्रोसेसर नॉर्मल ही दिया गया है। लेकिन फिर भी ये मोबाइल वीवो के Y20 से थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है कुछ चीज़ों के अंदर। एक तो फ़र्क ये है इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है जो वीवो में नहीं मिलता। दूसरा बड़ा फ़र्क ये है इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है डिस्प्ले के अंदर। इस चीज़ का काफ़ी बड़ा फ़र्क है और डिस्प्ले का डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा है, कलर्स और ब्राइटनेस भी और ज़्यादा अच्छा मिल जाते हैं। तो वीवो के Y20 से और ज़्यादा अच्छा है ओप्पो का A53। बाकी जो खूबियाँ वीवो के अंदर है वही खूबी आपको ओप्पो के A53 में मिल जाती हैं। चलिए बात कर लेते हैं लास्ट मोबाइल की, जो कि है रियलमी की तरफ से Realme 7। अब ये आपको मिलता है 15,000 का। इसमें आपको 15,000 में दी गई है 6 GB की रैम, 64 GB के इंटरनल स्टोरेज। तो इसके अंदर आपको 2 GB RAM का फ़र्क मिल जाता है बाकी दोनों मोबाइल से। 2 GB RAM इसके अंदर आपको ज़्यादा दी गई है क्योंकि कीमत भी 2000 ज़्यादा है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको ओप्पो की तरह ही डिस्प्ले दी गई है, 6.5 इंच की डिज़ाइन भी वही है। इसी के साथ इसके अंदर भी आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। तो जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है। लेकिन ओप्पो के डिस्प्ले में जो कमी है HD+ होने की, वो इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। इसके अंदर वो कमी नहीं है, इसके अंदर आपको फुल HD+ display दी गई है। तो ये चीज़ इसमें ज़्यादा अच्छी है। डिस्प्ले की क्वालिटी भी अच्छी है, डिज़ाइन भी सही है, इसी के साथ फुल HD+ display है। बाकी दोस्तों दूसरी खूबी जो इसके अंदर आपको मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। हालांकि इसके अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन मिलता है बाकी दोनों मोबाइल्स की तरह, लेकिन इसमें आपको डिज़ाइन दिया गया है मैट फिनिश में। तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम इसके बैक पैनल पर आपको और कम देखने को मिलती है बाकी दोनों मोबाइल्स के कंपेरिजन में। डिज़ाइन की क्वालिटी इसकी और ज़्यादा अच्छी है बाकी दोनों से। तीसरी खूबी दी गई है इसका कैमरा। पीछे की तरफ 4 कैमरे मिलते हैं, जिसमें मेन कैमरा है 64 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, बाकी के 2 कैमरे हैं 2-2 मेगापिक्सल के, फ्रंट है 16 मेगापिक्सल का।
कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा अच्छी मिल जाती है इन तीनों मोबाइल्स में। ये इसकी तीसरी खूबी है, इसके अंदर आपको कैमरा बहुत अच्छा दिया गया है। सिम की ट्रे इसके अंदर भी ऐसी मिलती है जिसके अंदर आप 2 सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। चौथा फ़र्क यह है, इस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी पोर्ट तो मिलता है, लेकिन बाकी दोनों मोबाइल्स के साथ 18 वाट का फास्ट चार्जर है, इसके साथ आपको 30 वाट का दिया गया है। तो चार्जर भी आपको सबसे अच्छा मिल जाता है इसके साथ। वीवो की तरह इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में ही दिया गया है, पावर के बटन के अंदर ही। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। बैटरी आपको वही मिल जाती है 5000 mAh की, जैसे वीवो के अंदर है, ओप्पो के अंदर है। तो बैटरी में ये मोबाइल नॉर्मल है। कम कीमत में वीवो ओप्पो ही ज़्यादा बढ़िया है बैटरी को लेकर। अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो वो मोबाइल ज़्यादा अच्छे हैं, उनकी कीमत भी 2000 कम है और बैटरी भी ऐसी ही दी गई है। लेकिन अच्छी चीज़ यह है इसके अंदर आपको चार्जर बहुत अच्छा मिल जाता है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको जो पांचवा फ़र्क मिलता है वो है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का G95 processor. अब देखिए, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ही बहुत ज़्यादा अच्छी चाहिए, तो इन तीनों मोबाइल्स में आपको सबसे बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है Realme 7 के अंदर। प्रोसेसर को लेकर ये मोबाइल बहुत अच्छा है। तो पांच चीज़ों में ये मोबाइल ज़्यादा अच्छा है। एक तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है, दूसरा इसके अंदर आपको कैमरा सबसे बढ़िया मिल जाता है, तीसरा डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, चौथा इसके साथ आपको चार्जर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और पाँचवा इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत अच्छा मिल जाता है। तो पांच चीज़ों में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बात कर लेते हैं आपको इन सब में से कौन से लेना चाहिए। देखिए दोस्तों, वीवो का Y20 भी 13,000 का है, ओप्पो का A53 भी आपको 13,000 में मिलता है। लेकिन इन दोनों मोबाइल्स में लगभग सारी चीज़ें आपको एक जैसी ही मिल जाती हैं। बाकी वीवो के Y20 से और ज़्यादा बेटर है ओप्पो का A53। लेकिन फिर भी दोस्तों इन तीनों में मैं आपसे यही कहूँगा, जहां आप 13,000 में वीवो का Y20 या ओप्पो का A53 लेने की सोच रहे हैं, सिर्फ 2,000 महंगा Realme 7 खरीदिएगा। क्योंकि दोस्तों कीमत में तो सिर्फ 2,000 का फ़र्क है, लेकिन Features के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिल जाता है। तो इन तीनों मोबाइल्स में सबसे बेस्ट है Realme 7 ही, और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा। मुझे भी दोस्तों यही मोबाइल ज़्यादा पसंद आया। इसकी कीमत को देखते हुए इसके अंदर आपको Features बहुत अच्छे दिए गए हैं। अब आप बताइएगा नीचे कमेंट करके, फिर भी आप इन तीनों में से कौन सा खरीदना पसंद करेंगे, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि इसी तरीके की वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।